ब्रजपार्ट से प्रठियात शब्द के दो अलग अलग वाडों में दो महिला की गई जान तीन जख्मी कठिहार जिले के फलका प्रखंड के पोठिया ओपी छेतर के शब्दा पंचायत में ब्रजपार्ट से दो महिला की गई जान मिली जानकारी के अनुसार एक महिला मकुनियाद देवी पती को काये रिशी के परिजनों ने लिखित तर पंठिया पोस्ट माटम कराने से इनकार तो दो दूसरी मंजु देवी पती गुलाब चन पासवान को भीजा गया पोस्ट माटम के लिए कठी हार मिली जानकारी के अनुसार पोटिया उपी के शब्दा गाउं में सोमवार के रात देड़ बजे दो अलग अलग जगों में ब्रजपाथ की चपेट में आने से दो महिला की मौत हो गए और तीन को हलकी फुलकी चोटे आई थी तेज बारिश के साथ गजपाथ से पांच घर शतिग्रस्क हो गया वरत दोनों महिला के घर पर मातमी शोग पसरा हुआ है बतादे की मौतम विभाग में कटिहार के लिए येलो अलट जिजारी किया था जिसमें पुर्वा अनुमान जटाते हुए मेग गरजन के साथ बारिश की संभावना व्यक्ट की थी सुमवार कुजिले में बारिश और मेग गरजन हुआ पुठिया ओपी में ब्रजपात से इस घटना में मौत से गाउं भर में कुहराम मच गया बताया गया कि मंजू देवी पैतालिस वर्ष जो गुलाब चंद की पत्नी थी देज राध बारिश के दोरान आगन में रखा सामान लेने गई हुई थी इसी दोरान ब्रिच आगिर्या जिस का रड़ उनकी मौत हो गई वहीं दूसरे मिर्टक महिला ब्रजपात में बिजली की तार के चपेट में आने से मौत हो गई बिजली और आधा दर्जन कच्चा मकान छति ग्रस्त हो गया सुचना उपरान फलका अंचला दिकारी वा फलका पुलिस वा दल बलके साथ घटना एस्थर पर पहुँच कर एक शब को कबजे में कर पोस्टमाटम के लिए सदर अस्पटाल कटिहार भीर दिया वहीं दूसरे महिला के परीजनों ने लिखित तौर पर पोस्टमाटम कराने से इंकार कर दिया किसी भी तरह के सरकारी सहता लेने से भी इंकार कर दिया कटिहार से चंदन कुमार चौदरी की रिपोड़